Hey everyone, welcome in this channel. Today we are doing our chapter number 8 adjective. Adjective को हम हिंदी में बोलते हैं विशेषण। जो हमें नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है उसको हम क्या बोलते हैं? विशेषण बोलते हैं। लाइक this एक ऐसा शब्द डिस्क्राइब करता है किसको? नाउन और प्रोनाउन को, उसको हम बोलते हैं एडजेक्टिव। एडजेक्टिव का एक सेकंड नेम और भी होता है जिसको हम बोलते हैं describing word. Kinds of adjective, सबसे पहला आता हमारा क्वालिटी। हम अगर इनको नाम से देखेंगे तो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि वो हमें क्या बताना चाहता है। फर्स्ट होता है हमारा क्वालिटी। क्वालिटी होते हैं गुण, कि किस तरीके के क्या गुण है। जैसे दूध सफ़ेद है तो जो दूध का रंग है सफ़ेद, वो उसका गुण है। लड़का ईमानदार है, ऑनेस्ट है, तो जो बॉय है वो ऑनेस्ट है, तो बॉय का जो क्वालिटी है वो क्या है? ऑनेस्ट है। मोहन एक पुअर मैन है, Mohan is a poor man, तो मैन तो है लेकिन वो कैसा है? पुअर है, तो उसकी क्वालिटी क्या है? पुअर। तो इस तरीके से जो वर्ड हमें क्वालिटी को शो करता है वो होता है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। सेकंड आता है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। क्वांटिटी मैंने होता है मात्रा, कि हमें ऐसी मात्रा जिसको हम काउंट नहीं कर सकते बट हम उसको बता सकते हैं कि ये क्या चीज़ है और कितनी है। लाइक this, कुछ लड़के मैदान में खेल रहे हैं, अब मैंने उनकी काउंटिंग नहीं की लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों को ये बता दिया कि कुछ लड़के, कि वो चीज़ जिसको हम काउंट नहीं कर सकते बट हम उसके बारे में बता सकते हैं कि the adjective that tell us how much, कि कितना है, विदाउट काउंट किए हम बता सकते हैं how much, कि वो चीज़ कितनी है, उसको बोलते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, मतलब मात्रा। नेक्स्ट आता है आपका एडजेक्टिव ऑफ नंबर। नंबर में आती है संख्याएं। आपकी जितनी भी संख्याएं होती हैं वो आपकी किस में आती हैं? एडजेक्टिव ऑफ नंबर में। डेमोन्स्ट्रेटिव में आता है आपका दिस, दैट, दीज और दोज. इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव में क्या होता है? डब्ल्यू एच वर्ड के जस्ट बाद में आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा नाउन। वो क्या होता है आपका इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव की डब्ल्यू एच से स्टार्ट होगा, लास्ट में क्वेश्चन मार्क आएगा, बट क्वेश्चन मार्क जैसा प्रोनाउन भी होता है, बट हमें एडजेक्टिव कैसे पहचानना है? डब्ल्यू एच के बाद में प्रोनाउन में तो हेल्पिंग वर्ब वगैरह आती हैं, बट एडजेक्टिव के अंदर डब्ल्यू एच वर्ड के आपको जस्ट बाद में नाउन मिलेगा।
पजेसिव एडजेक्टिव पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है? किसी चीज़ के ऊपर पजेशन लगाना, कि नाउन और प्रोनाउन को पजेशन शो करते हैं, उसको हम बोलते हैं पजेसिव एडजेक्टिव। इसके बाद आता है आपका डिस्ट्रीब्यूटिव, जिसमें ईच, बोथ ऐसे जो वर्ड होते हैं उनका यूज किया जाता है, उसको बोला जाता है डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। इसके साथ आती है आपकी डिग्री। जो डिग्री होती है वो थ्री टाइप की होती है आपकी, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। यह आपकी एक्सरसाइज है अंडरलाइन द एडजेक्टिव. आपको एडजेक्टिव को अंडरलाइन करना है और फिर आपको बताना है कि वो कौन सा एडजेक्टिव है। यहाँ पे चॉकलेट है स्वीट, स्वीट है तो वो क्या है उसकी क्वालिटी, तो हम इसको क्या लिखेंगे, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। यहाँ पे आपको सम दिया गया है तो ये क्या है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। आप सम को यहाँ लिखेंगे और adjective of quantity. Each, each है आपका डिस्ट्रीब्यूटिव, एडजेक्टिव ऑफ डिस्ट्रीब्यूटिव, और ईच को आप यहाँ पे लिखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे माई, जिसको पोजेशन देके बोला गया है। अगर आप यहाँ यू को देखोगे ये भी एक पजेसिव का काम कर रहा है आपका। माइटर, माइटर है आपकी क्वालिटी, कि जो पेन होता है वो तलवार से भी ज़्यादा ताकतवर होता है, तो यहाँ माइटर आएगा और ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी आएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर A L, able, full, Y और लेस, इन वर्ड का यूज करना है इन वर्ड के साथ, इनके साथ यूज करके आपको यहाँ रिटर्न करना है। बट मैंने इनको यहीं पे ही यूज कर दिया, आपको यहाँ पे यूज करना है, म्यूजिक लिखना है और ए एल लगाना है। नेचर की स्पेलिंग लिखनी है N A T U R A L, natural, national, historical, several. यहाँ पे एबल लगेगा, एंजॉयबल, लवेबल, अवेलेबल। यहाँ पे है colourful, beautiful, cheerful, airy, dirty. इस तरीके से इन यूज को, वर्ड को यूज करके आपको यहाँ पे रिटर्न करना है। नेक्स्ट है आपको यहाँ पे एक पिक्चर दी गई है, इस पिक्चर को देख के आपको यहाँ पे नाउन लिखने हैं कि नाउन कौन-कौन से हैं और एडजेक्टिव कौन से हैं, आपको अलग-अलग करना है उनको। यहाँ नाउन हमें सन, मैन और चिल्ड्रन, ये थे हमारे नाउन। एडजेक्टिव क्या है, सर्कल, कलर, बोल्ड, ऑरेंज, मूछें, स्मॉल। ये है आपका चैप्टर नंबर एट।